आइए अब हम dispersion मेथड के अंदर इलेक्ट्रिकल dispersion के बारे में स्टडी करते हैं। इलेक्ट्रिकल dispersion को हम लोग bredig's arc method के भी नाम से जानते हैं। ये जो bredig's arc method होता है इसका इस्तेमाल हम सिर्फ मेटालिक कोलाइडल सोल के प्रिपरेशन के लिए करते हैं। जैसे गोल्ड, सिल्वर या प्लेटिनम का अगर हमें कोलाइडल सोल बनाना होगा तो हम इलेक्ट्रिकल मेथड या फिर bredig's arc method का इस्तेमाल करेंगे। आप अपने डिस्प्ले पे इस diagram को देख पा रहे होंगे। इस diagram की मदद से हम स्टडी करेंगे इलेक्ट्रिकल dispersion मेथड या फिर bredig's arc method के बारे में। आइए सबसे पहले इस diagram में जो सेटअप है उसके बारे में स्टडी करते हैं। इस diagram में जो हमारा दो कंटेनर का इस्तेमाल किया गया है, आप अपने डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे। इसमें जो आउटर कंटेनर है जिसको मैंने रेड कलर से मार्क करके रखा है, ये बिग कंटेनर होता है, एवं इनर कंटेनर जिसको मैंने ब्लैक कलर से मार्क करके रखा है, ये थोड़ा स्मॉल होता है इनर कंटेनर। एवं आउटर कंटेनर एवं इनर कंटेनर के बीच का जो स्पेस होता है उसमें हम आइस फिल कर देते हैं। एवं जो हमारा इनर कंटेनर है इसमें हम दो मेटल के इलेक्ट्रोड लगाते हैं। ये जो मेटालिक जो इलेक्ट्रोड है, एक इलेक्ट्रोड को हम एनोड से अटैच करेंगे एवं एक इलेक्ट्रोड को हम लोग कैथोड से अटैच करेंगे। एवं जो हमारा इनर कंटेनर का स्पेस है, इस स्पेस में हम लोग dispersion मीडियम अर्थात वाटर को फिल कर देंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया है, ये जो मेटालिक इलेक्ट्रोड है इसको हम लोग एक को एनोड से एवं एक को कैथोड से अटैच कर दिए हैं। एवं जैसे ही हमने यहाँ पे हाई इलेक्ट्रिसिटी अप्लाई करेंगे, इस मेटालिक इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो चालू हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो चालू होगा, हमारे इनर कंटेनर में आर्क पैदा होगा। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आर्क डेवलप हो चुका है। आर्क का अर्थ होता है चिंगारी। एवं जैसे ही हमारे जो इलेक्ट्रोड है इसमें से आर्क का फॉर्मेशन होगा, ये जो हमारा इलेक्ट्रोड है इसका साइज रिडक्शन होने लगेगा, क्योंकि जैसे ही हमने इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे अप्लाई किया आर्क पैदा हुआ। एवं जो मेटालिक इलेक्ट्रोड है यहाँ से इस इलेक्ट्रोड के छोटे-छोटे पार्टिकल वेपर के रूप में हमारे dispersion मीडियम में आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर हाई होने के कारण ये जो वेपर है ये हमारे इन्वायरमेंट में ना जा सके, उसको कंडेंस करने के लिए हमने इनर एवं आउटर जो कंटेनर है इसके बीच आइस को फिल कर दिया है, ताकि ये हमारे टेम्परेचर को मेंटेन करके रखे। और जैसे ही हमारा आर्क के साथ जो हमारा मेटल का जो वेपर का फॉर्मेशन हुआ है ये हमारे dispersion मीडियम में आएगा। यहाँ पे आइस हमने बाहर से अप्लाई करके रखा है, जिसके कारण ये ठंडा हो जाएगा और छोटे-छोटे कोलाइडल रेंज का से साइज का पार्टिकल का फॉर्मेशन करेगा और ये हमारे dispersion मीडियम में कलेक्ट होता जाएगा। इस मेथड के द्वारा हम मेटालिक कोलाइडल सोल का फॉर्मेशन करते हैं। अगर हमें गोल्ड का सोल का फॉर्मेशन करना होगा तो ये जो इलेक्ट्रोड हमने अप्लाई किया है ये गोल्ड का रहेगा। अगर सिल्वर का हमें सोल्यूशन बनाना है कोलाइडल तो ये इलेक्ट्रोड सिल्वर का कर देंगे। अर्थात हम कह सकते हैं कि जिस प्रकार का हमें कोलाइडल सोल का प्रिपरेशन करना होगा हम उसी का इलेक्ट्रोड अप्लाई करेंगे इस मेथड में।